Hello students, how are you all? Today we read chapter number 9 of class 7th. This is a chapter of A Tiger in the House. ये हमारा चैप्टर है। हम लोग इस चैप्टर को टू पार्ट्स के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर को हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक बुक है जो वो आप लोगों की जो बुक है वो है एन एलियन हैंड, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। Grandfather finds a tiny tiger cub in the forest and brings him home. जो ग्रैंडफादर थे, दादाजी को वन में एक छोटा सा बाघ का एक छोटा सा बच्चा मिलता है और वह उसे घर ले आते हैं। Grandmother calls him, grandmother tells him Timothy and brings him up like a human child, और उसे मनुष्य के बच्चे की जैसे पालती हैं। Timothy is playful and naughty. Timothy जो था वो एक बहुत ज़्यादा, आ, खेलने वाला और बहुत ज़्यादा नॉटी शरारती बच्चा था। His accompanies are Toto the monkey, a puppy and other members of the household. Toto बंदर एक कुत्ते के पिल्ले और घर के दूसरे सदस्यों के उसके फ्रेंड्स हो गए थे। बच्चों, इससे पहले मैं आप लोगों को एक स्टोरी पढ़ाऊँ। Chapter number, class number fifth के अंदर यही एक स्टोरी आपको शॉर्ट, शॉर्ट के अंदर बताई गई है, ठीक है ना। अगर आप लोगों ने ये स्टोरी, अगर आप लोगों को स्टोरी याद हो तो बहुत अच्छी बात है, तो मेरे, और अगर नहीं हो तो कोई बात नहीं, हम लोग इस चैप्टर के अंदर से पढ़ लेंगे। अगर जिस जिसने बच्चों को ये स्टोरी के बारे में पता हो, chapter number, class number fifth के अंदर ये स्टोरी थी, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके बता सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। Tomty, Timothy the tiger cub was discovered by grandfather in the Terai jungle near Dehra. Timothy बाघ का बच्चा उसे दादाजी ने देहरा के पास तराई के जंगल में पाया। One day when grandfather was strolling down the forest path at same some distance from the rest of the party. एक दिन जब दादाजी बाकी समूह से दूर जंगल के रास्ते घूम रहे थे तो उन्होंने 18 इंच लंबा एक छोटा सा बाघ का बच्चा देखा। He discovered a little tiger about 18 inches long, जो कि एक 18 इंचेस लंबा था, hiding among the intricate roots of banyan tree, जो कि बरगद के पेड़ की उलझी हुई जाड़, जड़ों में छिप रहा था।
Grandfather picked him up and brought him home. Grandfather दादाजी ने उसे उठा लिया और घर ले आए। He had the distinction, he had the distinction of being the only member of the party to have bagged any game dead or alive. समूह में केवल उसे ही मृत या जीवित बड़े शिकार को पा लेने का श्रेय प्राप्त था। The first, at first the tiger cub who was named Timothy by grandmother. शुरुआत में बाघ का बच्चा जिसकी, जिसका दादी ने टिमोथी नाम रखा था, was brought up entirely on milk given to him in a feeding bottle by your, by our cook. उसका पोष-, पोषण पूर्णतः दूध पर किया गया, जो दूध उसे बोतल, दूध की बोतल में डालकर हमारे, अ, कुक द्वारा दिया जाता था। महमूद, जिसका नाम महमूद था। But the milk, but the milk provide, provide, uh, too rich for him and he was put on diet of raw mutton and cod liver, liver oil to be followed later by a more tempting diet of pigeons and rabbits. जिसका नाम महमूद था, लेकिन दूध उसके लिए अत्यंत पोषक सिद्ध हुआ और उसे कच्चे मांस के भोजन पर रखा गया और कोड मछली के जिगर के तेल पर उस तथा उसके पश्चात ललचाने वाले कबूतरों तथा खरगोशों के मांस पर। Timothy was provided in with two companions. Timothy के दो मित्र दिए गए। टोटो द मंकी, टोटो जो एक बंदर था, जो who was bold to pull the young tiger by the tail and then climb up the curtains if Timothy lost the his temper. Toto बंदर इतना साहसी था कि छोटे बाघ की पूंछ से खींच लेता था, जो कि उसकी पूंछ से, टाइगर की पूंछ से खेल लिया करता था। और जब उसको गुस्सा आता था, यानी कि टिमोथी को जब भी कभी गुस्सा आता था तो वो पर्दे पर चढ़ जाया करता था। If Timothy and a small mong-, uh, mongrel puppy found on the road by grandfather, और छोटा दोगली नस्ल का पिल्ला जो दादी जी को सड़क पर मिला था। At first Timothy appear to be quite afraid of the puppy. पहले तो टिमोथी उस पिल्ले से काफ़ी भयभीत हुआ लगा।
And darted back with a spring if it came too near. और तेज़ी से पीछे की ओर उछल जाता था यदि वह उसके काफ़ी नज़दीक आता था तब। मतलब टिमोथी जब भी कभी उस पिल्ले सॉरी पिल्ला जो था वो कभी भी टिमोथी के पास आता था तो वो टाइगर जो था, टिमोथी जो था वो बहुत ज़्यादा डर जाता था, वो पीछे की तरफ चला जाया करता था। He would make absurd dashes at it with his large forepaws and then the retreat to ridiculously ridiculously safe distance. वह उसे अपने आगे बड़े गद्दे से पंजों से हमला करता और फिर वह हास्यप्रद सुरक्षित दूरी पर पीछे की तरफ लौट जाता। Finally he allowed the puppy to crawl on his back and rest there. अंत में उसने पिल्ले को अपनी पीठ पर रेंगने और वहाँ पर सोने की परमिशन दे दी। One day Timothy's favorite amusement was to stalk anyone who would uh, play with him, and so when I came to live with grandfather. Timothy को सबसे अधिक मनोरंजन में से एक था किसी के भी पीछे छुपके से छुपके से पीछा करना जो उससे खेलना पसंद करता करता। And so was when I came to live grandfather I become one of the tiger's favourite. जब मैं दादाजी के पास साथ रहने के लिए आया, मैं बाघ के मन में पसंद में से एक बन चुका था। यानी बाघ जो था वो टिमोथी जो था वो उसे मुझे पसंद करने लगा था। With a crafty looky, look in his glittering eyes and his body crunching, crouching, he would creep closer and closer to me, suddenly making a dash for my feet, rolling, rolling over on his back and nicking and kicking with delight and pretending to bite my ankles. एक चालक चमकदार आंखों के झलक से और उनके एक चालक चमकदार आंखों की झलक से और अपने झुके हुए शरीर से वह रेंग कर मेरे निकट और निकट आता चला गया। अचानक मेरे पैरों पर हमला करते हुए, अपनी पीठ पर लुढ़कते हुए, खुशी से ठोकर मारते हुए और मेरी एड़ियों को दांत से काटने का बहाना करने लगा। He was by this time the size of He was by this time the size of full-grown retriever and when I took him out of walks, इस समय तक वह एक पूरी तरह से बड़े हुए एक शिकारी कुत्ते जैसा हो गया था। People on the road would give us a wide berth. और जब उसे बाहर सैर के लिए ले जाया कर जाता था तो सड़क पर लोग हमें पूरा रास्ता दे दिया करते थे। When he pulled hard on his chain, वह जब भी जंजीर को जोर से खींचता, I had difficulty to keeping up with him, तो मुझे उसका साथ देने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हुआ करती थी। His favourite place in the house was the drawing room. घर में उसकी ड्राइंग घर में ड्राइंग रूम उसकी मनपसंद जगह जगह हुआ करती थी। And he would make himself comfortable on the long sofa.
ठीक है? And he would make himself comfortable on the long sofa और और वह लंबे सोफे पर खुद को आराम से बैठा लेता था, बैठा लिया करता था। Reclining with the great dignity and snarling at anybody with tried to get him off. Timothy की सॉरी उसमें बड़ी शान के साथ लेट जाता था। जो भी व्यक्ति उसे वहाँ से उतारने की कोशिश करता था तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा तेज़ी से गुर्राया करता था, स्नार्लिंग किया करता था, ठीक है ना। Timothy had clean habits, Timothy की आदतें स्पष्ट थी। And would scrub his face with his paws exactly like a cat. वह अपने चेहरे को ठीक बिल्ली के जैसे ही, बिल्ली के पंजे जैसे, बिल्ली जैसे रगड़ती ना अपने चेहरे को, वैसे ही सेम वो भी अपने चेहरे को ऐसे ही रगड़ता था। He slept at night in the in the cook's quarter, और वह रात को हमारे कुक के कमरे में सोता था। And was always delighted at being let out by him in the morning, और सदा खुश होता था जब उसे सुबह वहाँ से बाहर निकाला जाता था। तो बच्चों ये हमारा फर्स्ट पार्ट यहाँ पर आके कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पार्ट जो है इसका अभी हम लोग नेक्स्ट बार में हम लोग करेंगे। नेक्स्ट पार्ट भी बहुत ज़्यादा बड़ा है, ठीक है ना। और मैं कोशिश करूँगा कि मैं अगले अगले वीडियो के अंदर आप लोगों को वो चैप्टर पूरा कंप्लीट करवा दूं। अगर इन केस नहीं हो पाता है तो मैं आपको इसका थर्ड पार्ट भी लेकर आज आ जाऊंगा। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए। Thank you, have a good day.